मेरा नाम दॉक्तर क्विकास है मैं माना परताव वोटीकल चनुश्टी से वहाँ पे सीनियर रिसर्च फेलो की पोस्ट पे हूँ और मैं मुर्थल रिसर्च सेंटर है जो मारा मश्रूम का हुआँ और यह हमारी धिंगरी मश्रूम है इसका जो सब्टेट हमने त्यार किया यह कार्बंडेजिम जो भी फंगी साइड आपको मिले वो उसके अंदर डाल सकते हैं उसका गोल बनाके उसके अंदर हमने बूसे को ट्रीट किया तो अलगवक बारा से चोदा घंटे तक उसको डबो के रखा अगली दिन फिर हमने उसको निकाल दिया जो हमारा अक्सेस वाटर थ देखें कि पानी अच्छे से निकल जाए और विल्कुल फ्यल हो आपके कि हम ऊश्चर आ रहा है तब इसके अंदर बीज डालने और बीज डालने के बाद इसको लगबग चारचर या पांच-पांच किलो के बैग बनाके रख दें तो आप देखेंगे कि जो बीज आपने बाद निकलनी स्टाट हो जाएगी आप देखेंगे कि 5-7 दिन बाद आपको इसमें पीनिंग दिखानी लग जाएगी और आपकी मिश्रूम बाहर आने लग जाएगे तो जैसे जैसे आपकी मिश्रूम का साइज बढ़ता जाएगा जो मार्किट की साब से साइज है जीस त और लगबग 80 से 85 या 90 परसंट तक इसको हूम डीटी चाहिए होती है अपने पूरे क्रोपिंग पीरिड के अंदर मार्केट में इसकी जो प्राइज वैल्यू है लगबग 100 रुपे से उपर ही रहती है और लगबग यह 60-70 दिन का पूरा क्रोप का इसका साइकल रहता है और मार्केट में अच्छे लगबग इसके प्राइज 100-500 रुपे के बीच में बिख जाता है और आगे फिर यह बटन मश्रूम की बात है तो इसमें भी लगबग यह थोड़े ठंड की मश्रूम है ठंडे ताप मानव या उस बातवरण में होती है इसमें पहले इसका कंपो परसेंट ने चिकन में डालना है और देड़ से 2% हम इसमें यूरीय डालते हैं और लगबग 1% के आसपास अपर समीसमें डाल देते हैं और 10% जीपसम और 10% ही चोकर तो वह डालने के बाद इसका हम सारा मिक्शन मिक्स कर लेते हैं फिर उसको एक दिन चोड के एक दिन उसक अगर हमारी fresh body milk बिख जाती है तो बेज दें उसके बाद उसको हम dry करके उसका बंडारन कर लेते हैं तो उसकी 100-100-100 ग्राम की packing करके ये भी मार्किट में बिखती है तो इनका मार्किट में अलग रिटर जैसे ओष्टर होती है तो 600-700 रुपे कीलो के साब से बिखता है और जो जैसे वहीं भी बना सकते हैं उनको सुखा के ये उनकी medicinal value जैसे अलग अलग होती है तो उनसे अरक भी बनाते हैं तो उसका हम कई भी बारियों में यूज होता है जैसे सिटा के मश्रूम है उसकी एंटर कैंसर प्रपर्टी है और बीपी शूगर जिनके रहते तो उनका सब जब हम इसका यूज कर सकते हैं इसका सीड है हमारा जो मानपरताब होटिकल से उन्वस्टी है इसका रिजिनल मुष्ण सेंटर है मूर्थल में तो वहां से सीड आपको पूरे बने-बनाई बैग भी मिल जाते हैं हरे मश्रूम के बैग मिल जाते हैं और हरे एक मश्रूम का विजो मिल जाता है और उची तरों पसी है एक प irफिक्या होती है तो एक नंबर आ आपना कोल करके रशेशन करा सकते हैं तो जैसे भी आपका नंबर आएगा तो आपको कोल आ जाएगी कि मुर्थल सेंटर में इस दिन ट्रेनिंग है और आपको आना है और जो भी यह सर्टिपिकेट कोर्स है इस ट्रेनिंग का सर्टिपिकेट दिया जाएगा और यह सब भी फ 60 साल से कम होनी चाहिए इससे ज्यादा किया इसे कम कि जो उम्र के लोग होगे उनको ट्रेणिंग नहीं रहाइए यह बिल्कुल कोई भी इसमें किसी भी राज्य से पूरे संपून भारत से कोई भी फार्मर किसान आके ट्रेणिंग कर सकता है यह बिल्कुल नीश्वल झाल झाल झाल